नमस्ते दोस्तों, आज मैंने बनाए हैं फुली फुली सी began ka choop, यानी कि beguni। हम लोग बंगाली में इसे beguni कहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। तो इसके लिए मैंने लिया है एक कप बेसन। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी एक छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर, नमक अपने स्वाद के हिसाब से और चीनी, और साथ ही में ये कलौंजी के कुछ दाने। अब इसमें ऐड करती हूँ पानी और इसका हम अच्छे से इसे मिक्स करते हुए कर लेंगे। और इसका जो हम घोल बनाएंगे, ये घोल एकदम से पतला भी नहीं होना चाहिए और गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। आप देख सकते हैं ये घोल बिल्कुल तैयार है। अब began काट लेते हैं। तो मैंने लिया है एक began। अब हम began को काट लेंगे। तो बहुत ही, अ, पतला करके हमें काटना है। तो आप देख सकते हैं इस तरह से हम पतले पतला करके began को काट लिया है। तो इसको ऊपर से थोड़े से चाकू से हम इस तरह से काट कर दिया। अब मैं इसमें, अ, नमक और हल्दी ऐड करूँगी और अपने हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब कढ़ाई में हम डालेंगे सरसों का तेल गर्म होने के लिए। तो आप सरसों का तेल भी ऐड कर सकते हैं या फिर आप, अ, रिफाइंड ऑयल भी। तो तेल जैसे ही गर्म हो जाए, अब मैं इसमें ये जो began है इस तरह से आप देख सकते हैं मैंने घोल में इस तरह से इसे डुबोया। अब एक एक करके हम तेल में इसे छोड़ेंगे और गैस के फ्लेम को एकदम ही मीडियम आंच पे रखते हुए हमें इसे कुक करना है, नहीं तो ऊपरी भाग में ये पके रहेंगे और अंदर में कच्चा। तो इसीलिए एकदम ही मीडियम फ्लेम रखकर हमें इसे, आ, फ्राई करना है। तो जैसे एक साइड कलर होने लगे, आप देख सकते हैं ये कलर मतलब एक साइड पक चुका है, तो हम दूसरी साइड में इसे पलट देते हैं और दूसरे साइड को भी हम पका लेते हैं। तो ये beguni रेडी हो चुका है। तो हम एक प्लेट में इसे निकाल लेते हैं। तो इस तरह से मैंने जितने भी began मैंने काट के रखे थे सारे began का मैंने इस तरह से इसे फ्राई कर लिया है। तो तैयार है began ka choop यानी कि beguni। आप लोग भी इसे एक बार बनाइएगा और हो सके तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।